नमस्कार दोस्तों, तो चली हम लोग बात कर रहे थे सामान निग्यान के बारे में, इसमें इतिहास टॉपिक पर चर्चा कर रहे हम लोग, इतिहास में लाश्ट लेक्चर में हम लोगने बात की थे, भारतीय राश्टी कॉंग्रेस के अधिवेशन देखे थे, उनके इस्थल है इस्थलों के बारे में इससे आपका हरवार एक कुश्यंस पूंचा जाता है कोई भी एक जामों ठीक है बहुत ही मत पूर है टॉपिक तो चलिए बात करते हैं भूब यह आपकी दर्शनी यह स्थल हो गए यह स्थान या फिर राज्य हो गए और इसके नाप निर्माड करत बोहाँ हो गा या इससे संबंदित जो तत थे उसके बारे में हुए यह निर्माड भायस वारस और पिरमुक ततन अ दर्शनी ये स्तल है आपका कनहेरी की गुफाएं ये आपकी है मुंबई महराष्ट में कहा है मुंबई महराष्ट में किसके द्वारा निर्माड कराएगे बौद्धो द्वारा कब हुआ पहली सदी इसा पूर्षे नौवी सदी के मद्ध हुआ था इसका निर्माड तो पू सदी इसा पूर्व से नौभी सदी के मद्द हुआ था ठीक है तर यह आपकी अजन्ता की गुफाएं यह आपकी ओरंगाबाद महराश्ट में हैं इसके निर्माड करता थे बहुत थों एवं गुप्त सासकों द्वारा करवाएगे इसका हुआ आपका 200 इसा पूर्व से साससो इसवी के मद्द है फर आपकी अलोरा की गुफाएं यह भी आपकी ओरंगा महराश्ट में हैं और इनका निर्माड करवाया बहुत थों द्वारा है चारसो पचास से छेसो पचास इसवी के बीच याद रखी इसमें पूचा जाता है देखतर क्या पूचा जाएगा कि एलोरा की गुफाएं कहा हैं तो आपको बता देना है और अंगा महराश्ट और अंगाबाद महराश्ट किस्ते संबन देते हैं तो बहुत दों से हैं फर आपका कांचीपुराम के मंदिर यह आपके तमिलनाडू चन्नणई में है इसके निर्माड करता है पल्लब राजा 25 54 योगनी मंदिर यह आपका खजराहू मध्यपदेश प्रफ जिलस में इनका निर्माड करवाय था चन्देयर वालै किसमें चन्देयर राजांने कौन सी सधी में दशबी सधी सताप्दी में लचमण मंदिर ये भी आपका चतरपूर में है मद्धिपदेश में इसका भी निर्वाण चंदिर राजाओं ने करवाया था 950 से 1050 इसा इस भी के बीच ठीड़ तरह आपके खजुराहू की मंदिर ये भी आपके चतरपूर मद्धिपदेश में ही है इनका निर्माण भी आपके चंदिर राजाओं नहीं कराया इनका निर्माण करवाया था 1025 इसवी से 1050 इसवी के बीच कंदरिय महादेव मंदिर ये भी आपका खजुराहू में ही इसते थे चंदिर राजाओं ने इसका भी निर्माण करवाय था इसका भी निर्माण 1025 से 1050 इसवी के बीच करवाय गया फिर आता है आपका दिलवाड़ा का जैन मंदिर दिलवाड़ा का जैन मंदिर है आपका आबू राजिस्थान में है इसके निर्माण करता थे बिमल साहें, कब करवाया है? दस्सो इकीज में फर यह आपका मदन महल है, मदन महल है आपका जवलपूर मद्विदिश में, MP में इसका निर्माण करता थे राजा मदन साहें, कब करवाया? ग्यारे सो सोले इस्वी में फर यह आपका चिन्ना केसा मंदिर यह आपका वेलूर में है इसके जो निर्माड करता थे वो थे विश्नु बालता है कब निर्माड करवाए ग्यारे सो सोले में कितने में ग्यारे सो सोले इसवी में फरे आपकी कुतब मीनार ये दिल्ली में है आपका कुतब बुद्धीन एवक ने इसका निर्माड करता था ग्यारे सो निन्यानवे में डाई दिन का जो पड़ा या आपका आजमे राजिस्थान में है इसका निर्माड करता भी कुत्व बित्तीन एवग थे कब 1199 फरे आपका आना सागर या आपका आजमे राजिस्थान में है इसके जो निर्माड करता था वो था अर्डो राज कब करवाया 1135 से 1150 की बीच इसके निर्माड करता थे अनंत वर्वन इसका निर्माड करवाया 12 सताथी में फिर आपका कौंडार्क मंदिर ये भी आपका पुरी उडिशा में ही है इसके निर्माड करता रहे है नरुसिंग देव पितम कब करवाया गया 13 भी सताप्दि हौज खास ये भी आपका दिल्ली में है इसके निर्मार करता है अराउत दिन खिल जी कब करवाया गया इसके निर्मार 1305 में फरे आपका तोगलका बाद एक दिल्ली में है ग्यासुद दिन तोगलक इसके संस्था पर थे या निर्मार करता थे 1321 से 1325 के बीच करवाएगा इसका निर्मार तो यह आपका खिड़की मर्चिद यह आपका दिल्ली में ही है इसके निर्मार करता थे जूनासा है धार का किला यह आपका धार मत्पदिश में है इसके निर्माड करता था मुहम्मद बिन तोगलग 1344 में इसका निर्माड कराया केसोर सागर एकोटा राजिस्थान में है इसके जो निर्माड करता थी राजकुमार धीर दे थे इसके निर्माड करता यह आपका 1346 में निर्माड करवाएगे इसका फिरोज साय कोटला ये आपका दिल्ली में है इसके निर्मार करता थी फिरोज साय दुगलग कब तेरह सो चंवन में बुंदी का महल या बुंदी का किला ये बुंदी राजिस्थान में है इसके जो निर्मार करता थी वो थी राजा नर्सिंग कब तेरह सो चंवन पिछोला जील यह आपका उदैपूर राजिस्तान में है इसका निर्मार एक बंजारा द्वारा करवाए गया था 1382 से 1421 के बीच हिल्ती मीनाथ यह आपका एहमदाबाद गुजरात में है इसका निर्मार 1450 में करवाए गया काकरी जील यह आपका एहमदाबाद गुजरात में है इसके जो निर्मार करता थे वो थे सुल्तान कुत्व बुति 1459 बिजय इस्तम यह आपका चित्तोडगर राजिस्तान में है महराडा कुमा ने इसका निर्मार कराय था 1459 से 1468 मान मंदिर आपका यह भी गौालियर मत्पिदेश में है इसके जो निर्मार करता थे वो थे आपके राजा मान सिंग तॉमर कब करवाय था 1486 से 1516 की बीज़ मेगनैनी का महल यह भी आपका गौालियर में ही इस्ति थे राजा मान सिंग तॉमर ने इसका भी निर्मार करवाय था 1486 से 1516 की बीज़ कोचीन का किला कोचीन का किला किरल में है यह आपका पुर्द गालियों द्वारा बनवाय गय था 1503 में फर है आपका गोलकुंडा का किला यह आपका हैदराबाद में कुली कुतुप साह ने इसका निर्मार कराय था कब 1518 से 1687 की बीज़ 1687 की बीज़ रामभाग यह आपका आगराउत्तर पिदेश में है इसका निर्मार बाबर ने करवाय था 1526 में चत्त महल यह आपका मूदी पूट राजिस्थान में है इसके निर्मार करता थी राजा छेत्य साथ 1531 में फिरे आपका सेर साहे का मकवरा सेर साहे का मकवरा आपका सासाराम बिहार में है इसका निर्माड करता थे इसलाम साहे 1549 से 45 के बीच फिरे आपका सेर साही मस्जिद ये पटना बिहार में ही है इस ते इसका निर्माट सेरसाहिने करवाय था पंदरे सो पैंतालीस में पुराना किला दिल्ली में इसका निर्माट सेरसाहिने करवाय था पंदरे सो चालीस से चावालीस के बीच डच महल ये आपका केरल में है इसका निर्माड पूर्द गालियों द्वारा करवाये गये था पंदरे सो संताबन में आगरा पूर्ट ये आपका आगरा उत्तर पितिस में है इसका निर्माड अकवर ने करवाये था पंदरे सो च्यासट में जहांगीरी महल ये आपका आगरा पूट उत्तर पिदिस में है अकवर ने इसका निर्माड करवाय था 1566 में फत्यपूर सिक्री ये आपका आगरा उत्तर पिदिस के पास ये अकवर ने इसका निर्माड करता थे 1571 में सती बोल्ज मत्राउत्तरपिदिस इसके निर्माण कत्ता थे राजा भगवान दास्त 1570 में अकवर का किला एलावा दुत्तरपिदिस में ये अकवर ने बनवाए था 1575 में अकवर द्वारा अंतिम ये मारत्ती बनवाई है ठीक है जूनागड का किला बीकाने राजिस्थान में इसके निर्माड कर था थी राजा जैसिंग 1887 में गोविंद सिंग गोविंद देव का मंदिर ये आपका विन्दावन उप्तरपिदिस में है 1590 में इसका निर्माड हुआ पर है आपके चार मीनार ये आपका हैतरावाद में पूर्ब में आंद्रपिदिस में थी इस इबनवाई थी कुली कुत्ब साहन है 1591 में इंदरगर ये आपका सबाई मादोपुर राजिस्थान में है इसके जो निर्माड करता थी उनका नाम था इंदसाल पंदरे 1605 में इसका निर्माड कराए गया था अकबर का मकबरा ये आपका सिकंद्रा उप्तरपिदिस में है इसके जो निर्माड करता थी उनका नाम था जहांगीर 1613 में मक्का मश्जिद हैदराबाद में है इसके निर्माड करता थी कुली कुत्ब साह 1614 पत्थर क्यों मस्टिद ये आपकी पठना भीहार में है इसको जो निर्मान करता थे उनका नाम था परवेच साहे 1621 में इत्मत दौला का मगवरा ये आपका आगरा उत्तर पितिस में इसका निर्मान कराया था नूर जहान 1622 से 1628 के बीच पत्थर मस्टिद जम्मू कस्मीर में है इसका निर्मान भी आपका नूर जहान करवाया थे 1623 में रादा बल्लब मंदिर ये आपका विंद्रा बन उत्तर पितिस में 1626 में इसका निर्मान हुआ फरे आपका निसाद बाग जम्मू कस्मीर में आसप अली ने इसका निर्माड करवाय था 1633 में खास महल आगरा पोर्ट उत्तर पिदिस साजहाने इसका निर्माड करवाय था 1636 में फिर आपका सी समहल ये आपका पोर्ट उत्तर पिदिस में आगरा में इसका निर्माण भी आपके साय जहाने करवाए था 1637 में दीवाने खास ये भी आपका आगरा पोट में उत्तरपिदेश में इसका निर्माण भी आपके साय जहाने करवाए था 1637 में फिर है आपका चीनी का रोजा ये आपका आगरा उत्तरपितिस में साजहान इसका निर्मार कुरवाय था 1649 में फ़र आपका ताज महिल ये आपका आगरा उत्तरपितिस में इसका निर्मार भी साजहाने करवाय था 1630 से 1652 कानपूर महिल आपका दोलपूर राजिस्तन में इसका निर्मार साय जहाने करवाए था 1640 में चस्मा साही जम्मू कस्मीर में अली मर्दान खाने इसका निर्मार करवाए था 1642 में साली मार बाग जम्मू कस्मीर में इसका निर्मार जहांगीर ने करवाए था जामा मस्जिद आगरा यह आपका साह जहाने निर्मार करवाया 1644 में फिर आती है आपकी मौती मस्जिद आगरा पोर्ट में साह जहाने बनवाय था इसे 1646 से 53 लाल किला यह आपका दिल्ली में है इसका निर्मार भी साह जहाने करवाय था 1648 में जामा मस्जिद दिल्ली में है इसका निर्माड साह जहाने करवाय था 1650 से 1656 सैंट जोर्ज किला या आपका चैन्नी तमिल लाडू में है इस्ट इंडिया कंपिनी ने इसका निर्माड करवाय था कब 1653 मौती मस्जित दिल्ली में है इसका निर्माण औरंग जेब ने करवाए था 1669 फिर आता है हमायू का मक्वडां दिल्ली में लाल केली में इसका निर्माण हमायू की बेगम ने करवाए था 1665 से 1674 की बीच फ्रयाप कब फत्य सागर उदेपुर राजिस्तान में इसका निर्माण करता था महराना फत्यसिंग 1678 में सहीलियों की बाड़ी उदेपुर राजिस्तान में इसके जो निर्माण करता थी उनका नाम था महराना फत्यसिंग 1678 में अनिरुद्ध का महिल बूंदी पोर्ट राजिस्तान में हैं इसका निर्माड करवाये था राजा अनिरुद्ध सींगने 1689 में बीवी का मकवरा औरंगाबाद महराष्ट औरंग जीनमने इसका निर्माड करवाये 1689 में जय समंद उदैपूर राजिस्तान में महाराणा जय सिंग ने इसका निर्माड करवाये था 1691 में राणी की बाड़ी बूंदी राजिस्तान में इसका निर्माड राजी नाथवती ने करवाये था 1722 में जंतर मंतर दिल्ली में इसका निर्माड राजा सवाई जैसिंग ने करवाए था 1724 में डीग महल डीग राजिस्थान में इसका निर्माड राजा बदन सिंग ने करवाए 1725 में जंतर मंतर जैपुर में राजिस्थान में इसका निर्माण भी सवाई जैसिंग ने करवाया 1625, 1624, 1724 से 1727 की वीच जैगड़ पोर्ट, जैपूर राजिस्तान में इसके निर्माण करता थे सवाई जैसिंग 1726 पर आपका नाहरगड़ पोर्ट इसके निर्माण करता भी आपके सवाई जैसिंग यह थे 1734 में वहरतपूर का किला, यह आपका वहरतपूर राजिस्तान में इसके जो निर्माण करता थे, उनका नाम था राजा सूरजमल 1332 से 1802 की इस वी के बीच इसका निर्माण हुआ जगमोहन महल, यह आपका कूटा राजिस्तान में है, इसके जो निर्माण करता थे, उनका नाम था राजकुमार वरिच कुमार, इसका निर्माण हुआ 1740 में प्रयापका पादरी की हवेरी, यह आपका पठना बिहार में है इसके जो निर्माण करता थे, इसके फादर का पोचिन 1751 में अंगली इमारत थे, आपकी सफदर जंग का मक्वरा दिल्ली में है, इसके जो निर्माण करता थे, वो तिस सुजावत दौला 1753 से 1770 के वीचिसका निर्माण बुए पिलियम पोर्ट, कोलकाता पश्चे मंगाल में इसके निर्माण करता थे, लॉड किलाईव 1757 सुख निवास, यह आपका मूदी राजिस्थान में है इसके जो निर्माण करता थे, उनका नाम था, राजा विशन सीन 1773 में गोलगर पटना बिहार में है वेटिस सरकार इसका निर्माण करता रही है 1786 में विश्नुपद मंदिर, गया बिहार में है इसके जो निर्माण करता थे, उनका नाम था, रानी एहल्यावई 1787 में बड़ा इमाम बाड़ा, लखन उत्तर कुदिस इसके जो निर्माण करता थे, नवाब आसपुद्दॉला 1784 फरे आपका हावा महिल या आपका जैपू राजिस्थान में है इसके निर्माण करता थे, महराणा पिर्ताप सिंग 1799 में फरे आपका लाल बाग या आपका बैंगलोर करनाटक में है इसके निर्माण करता थे, हैदर अली और टीपू सुल्तान 18-वी सदी में इसका निर्माण करवाले गए फिर थे आपके टीपू का महल ये भी आपका बैंगलोर करनाटक में ही इस्तित है इसके निर्माण करता रहे है, हैदर अली टीपू सुल्तान 18-वी सताबदी में फिर आपका स्वड मंदिर की छट स्वड मंदिर की स्वएड छट ये अमरेस्तिर पंजाब में है, इसके निर्माण करता रहे है, महराजा रडजी सिंग 16-2 में सरी, 18-2 18-2 इसवी फिर आपका हर मंदिर, ये आपका पटना बिहार में है पटना बिहार में इसके निर्माण करता रहे है, महराजा रडजी सिंग 180-2 में मुसिरानी की चत्री ये अलबर राजिस्थान में हैं इसके निर्वाड करता रहे महराजा बिनैसी अठारे सो पंद्र रहे गागरोन का किला या कज जालावाड राजिस्थान में हैं इसके जो निर्वाड करता थे वो थे जालावाड राजवाडा अठारे सो अठारे छोटा इमाम बाड़ा लखनव उत्तरकिदिस मुहम्मद अली साहिं थे इसकी निर्माड करता है 1837 में फिर्यापका काली का मंदिर कोलकाता पश्चे मंगाल में रानी रासमोनी इसकी निर्माड करता रही है 1847 में फिर्यापका अफगान चर्ज मुंबई महराष्ण में इसकी जो निर्माड करता थे वो थे वेटिस सरकार 1847 में फिर्यापका रंग जी का मंदिर या आपका विंदावन उत्तरपिदिस में इसका निर्माड भूगा था 1859 में जैन मंदिर अजमे राजिस्थान में है आपका इसके जो निर्माड करता थे वो थे सेट मूलचंद सौनी 1865 में साय जी का मंदिर ये बिंदावन उत्तरपिदिस में है 1876 में इसका निर्माड कराए गया हाई कोट मुंबई बाला महराष्ट में ये वेटिस सरकार की समय हुआ 1878 में जोधपुर्दुर ये आपका जोधपुर्द राजिस्थान में है इसके जो निर्माड करता थे वो थे राव जोधाजी 1899 में फर्याप का ब्यलूर मट ये कॉलकातब पश्चे मंगाल में इसके निर्माड करता थे रामकिष्ट मिसन और स्वामी बिवी का नंद 1899 फर्याप का सांती निकीतन पश्चे मंगाल में इसके निर्माड करता रहे है आपकी रवेंदनाठ टेगोर 1905 में उम्मेद भावन महल ये आपका ज्योत को राजिस्तान में है इसके जो निर्माड करता थे वो थे महराजा उम्मेद सींग 1905 में फ्रेंस ओब बेल्स म्यूजियम बंबई महराष्ट में इसके निर्माड करता रहे है जॉर्ज पंचम 1901 में फ्रें आपका सावर्दमति आस्रम ये एहमदाबाद गुजरात में है इसके जो निर्माड करता रहे है वो है आपकी महत्मा गांदी जी इसके निर्माड करता थी मौतिलाल नहरो गेटवे ओप इंडिया बंबई महराष्ट में इसके निर्माड करता रहे है बेटिस सरकार 1924 में राष्टपती बपन दिल्ली बेटिस सरकार इसके निर्माड करता रहे है 1929 में लच्मी नारायन मंतिर दिल्ली विल्ला परिवार ने इसका निर्माड करवाया 1938 में जिम कारविट फार्क नेनिताल उत्राकंड में इसके निर्माड करता रहे है सर मेलकम हैली 1935 में लचमड जूला रिकिसी के उत्राकंड में 1949 में इसका निर्माड हुआ फरे आपका तारापूर का मचली है या आपका बंबई महराष्ट में तारापूर उन्निस सो इंक्यावन में इसका निर्माड हुआ विवेक अनन्द रौक मेमोरियल या आपका तमिलाडू चन्ड़ी में है इसके निर्माड करता रहे हैं विवेक अनन्द रौक मेमोरियल कमीटी 1970 में तो यह थे आपके प्रमुक दर्शन यह इसकल या प्रमुक इमार्थ में जोगी थे ठीए भारत की अब आगे हम लोग बात करेंगे प्राचीन भारत में संस्कित पाली प्रकृत इवं अन्य भासाओं की गरंत होनकी लेकत